हेलो फ्रेंड्स, चलिए आज हम Envelope चैप्टर का एक नया टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं, जो है Envelopes of polar curves. मतलब कोई भी polar curves का Envelope हम कैसे निकालेंगे। पिछले वीडियोस में हम लोग Envelopes कोई भी कार्टेशियन कर्व का जो दिया होता है वो सब कैसे निकालते हैं, शॉर्टर मेथड्स Envelopes निकालने का कुछ शॉर्टर मेथड ये सब देखे थे। आज देखेंगे हम कोई भी polar curve अगर दिया हुआ है तो उसका Envelope हम कैसे निकालेंगे। वीडियो आप पूरा देखिए, अच्छे से समझिए, फिर अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। Envelopes of a polar curve. कोई भी एक polar curve अगर दिया होता है, मतलब generally envelopes of a polar curve निकालने का दो टाइप का ही प्रॉब्लम आता है। मैं दोनों टाइप का एग्जांपल देके दिखा दिया हूँ, इससे बाहर प्रॉब्लम्स इतना नहीं आता है, ठीक है। पहला टाइप का कैसा होता है, find the envelopes of a straight line at right angle to the radii vector to the curve r equal to a a into one plus cos theta. ये एक कर्व दिया हुआ है, जो ये ये कर्व है वो ये वाला कर्व है। इस कर्व का जो रेडियस वेक्टर होगा उससे रेडियस वेक्टर से जो 90 डिग्री होगा, ये ये रेडियस वेक्टर है, इसके साथ जो 90 डिग्री जो लाइन बनाएगा उसका जो Envelope होगा वो हम कैसे निकालेंगे, ठीक है। अभी अलग अलग रेडियस वेक्टर के लिए अलग अलग Envelope होगा। Envelope मतलब क्या था मेरा, Envelope पहले ही बोला था, Envelope का क्या था मतलब पैरामीटर्स जो होगा वो निकल देंगे हम। मतलब जितना भी पूरा फैमिली ऑफ कर्व के लिए जितना होगा, पूरा फैमिली ऑफ कर्व्स जो मतलब कर्व को, जो कर्व को टच करेगा वही होगा उस कर्व का Envelope. अभी देखिए इस कर्व के लिए अलग अलग radius of vector, radius vector होगा, इस पॉइंट के लिए एक रेडियस वेक्टर होगा, इस पॉइंट के लिए एक रेडियस वेक्टर होगा, उसके लिए अलग ये होगा, परपेंडिकुलर होगा, ठीक है। तो जो परपेंडिकुलर लाइन्स आएगा, अलग अलग परपेंडिकुलर लाइन्स आएगा अलग अलग पॉइंट्स के लिए, वो परपेंडिकुलर लाइन्स का Envelope निकालने को कहा है। तो मान लीजिए मैं एक पॉइंट चूज किया इस कर्व में, ये जो कर्व दिया हुआ है ये कर्व ये है, इस कर्व में एक पॉइंट मैं चूज किया आर थीटा, ठीक है। एंड जो परपेंडिकुलर लाइन है उस लाइन में भी एक पॉइंट में अपने से चूज किया, वो है आर फाइव, बड़ा आर, बड़ा आर और फाइव, ठीक है। तो polar coordinates, let r phi be the polar coordinates on the straight line perpendicular to the radius vector r theta. ये आर रेडियस आर थीटा पे जो रेडियस वेक्टर है उसके साथ परपेंडिकुलर वाला जो स्ट्रेट लाइन का स्ट्रेट लाइन है उसमें कोऑर्डिनेट पोलर कोऑर्डिनेट में लिया आर आर फाइव, ठीक है। तो इसमें देखिए ये 90 डिग्री है, ये वाला एंगल 90 डिग्री है। अभी मैं अगर ये ट्राइंगल को देखूं, ये वाला ट्राइंगल को अगर देखूं तो उस इसमें से हम क्या बोल सकते हैं, ये ये आर बाई आर, ये आर क्या है, बेस है, ये आर क्या है, परपेंडिकुलर है इस ट्राइंगल के लिए। तो base by perpendicular equal to base by hypotenuse, sorry base by ये है हाइपोटेनियस, परपेंडिकुलर का अपोजिट साइड वाला हाइपोटेनियस होता है। Base by hypotenuse equal to क्या होता है, cos phi, cos theta, cos theta होता है। इसमें थीटा क्या है, फाई माइनस थीटा, ये पूरा फाई है, ये थीटा है, तो ये छोटा हुआ एंगल क्या होगा, फाई माइनस थीटा। तो r by r equal to cos phi minus theta, r equal to r cos phi minus theta, ठीक है। तो वन ए इंटू ये आर के जगह में आर इक्वल टू क्या दिया हुआ था, r equal to a into one plus cos theta दिया हुआ था, आर के जगह में a into one plus cos theta मैं लिख दिया और ये जैसे है वैसे ही रख दिया। इसके बाद क्या हुआ, Differentiating logarithmically with respect to the parameter theta. मैं मान लिया इसमें मेरा थीटा पैरामीटर है, ये जो पहले का जो इक्वेशन आया उसमें थीटा मेरा पैरामीटर है, तो मैं इसको लॉगरिथमिकली पहले मतलब लॉगरिथम लगाऊंगा, उसके बाद डिफरेंशिएट करूंगा विद रेस्पेक्ट टू पैरामीटर, क्योंकि Envelope निकलने के लिए हमें मालूम है हम पैरामीटर के रेस्पेक्ट में, मतलब पैरामीटर को जैसे भी वो हटाने होता है, तो ज़्यादातर हम क्या करते हैं पैरामीटर को पैरामीटर के रेस्पेक्ट में उसको डिफरेंशिएट करके फिर पैरामीटर को हटा देते हैं। पहले जो इक्वेशन दिया होता है उसको उसमें हम लॉगरिथम लगाएंगे। लॉगरिथम लगाने से देखिए लॉग का फॉर्मूला लगाने से ऐसे आएगा, ठीक है। फिर with respect to theta differentiate करना है, इसमें कोई थीटा नहीं है मतलब जीरो हो जाएगा, इसमें थीटा है इसलिए क्या होगा log of one plus cos theta, इसको डिफरेंशिएट करने से one by cos theta, log theta का डिफरेंशिएट होता है वन बाई कॉस थीटा, फिर वन प्लस कॉस थीटा का डिफरेंशिएट होगा, वन का डिफरेंशिएट तो जीरो हो जाएगा, थीटा का डिफरेंशिएशन माइनस साइन थीटा हो जाएगा, ठीक है। फिर लॉग आर का देखिए इसमें कोई थीटा नहीं है, जीरो हो जाएगा, इसलिए log of cos phi minus theta, इसमें थीटा है इसलिए log cos of phi minus theta का क्या होगा, लॉग ऑफ थीटा का वन बाई कॉस थीटा होता है, वन बाई थीटा होता है तो cos of phi minus theta, ठीक है। फिर cos of phi minus theta का minus sine of phi minus theta और फाई का जीरो माइनस थीटा का माइनस वन, ठीक है। ऐसे करने से देखिए ये माइनस और ये माइनस मिलके प्लस हो गया, है कि नहीं। फिर देखिए sine of phi minus theta by cos of phi minus theta tan of phi minus theta, ये सब तो नॉर्मल चीज़ है, ये आपको मालूम ही है, मालूम ही चल जाएगा। माइनस साइन थीटा का क्या होगा, minus two sine theta by two cos theta by two, one plus cos theta का two cos square theta by two, ये सब लिख सकते हैं। ये आप ट्रिगोनोमेट्रिक आइडेंटिटीज जो इलेवेंथ स्टैंडर्ड में पढ़े होंगे उससे बहुत आसान चीज़ है ये सब। फिर cos pi by two cos pi by two cancel हो गया, टू टू कैंसिल हो गया, minus tan pi by two रह गया इसमें, और इसमें टेन फाइव माइनस थीटा है तो जैसे वैसे ही है। फिर इसको minus tan theta by two को हम tan pi minus theta by two लिख सकते हैं से, तो दोनों साइड में टेन टेन सेम है तो हम क्या लिख सकते हैं pi minus theta by two equal to phi minus theta. फिर इसको सॉल्व करने से क्या होता है theta equal to two phi minus two pi, ठीक है। थीटा का वैल्यू तो निकल गया, अभी थीटा का वैल्यू हम जो पहला जो मेन इक्वेशन आया था उसी में डाल देंगे। उसमें डालने के बाद ये सब आया, देखिए equations A into one plus cos theta था, कॉस थीटा के जगह में थीटा का वैल्यू बिठा दिया, R cos phi minus theta था तो थीटा के जगह में ये बिठा दिया। इसमें देखिए कॉस ऑफ, इसको हम क्या लिख सकते हैं, cos of minus two pi minus two phi ऐसे लिख सकते हैं, माइनस को ब्रैकेट के बाहर लिख के, ठीक है, कॉस ऑफ माइनस फिर ब्रैकेट देके two pi minus two phi ऐसे लिख सकते हैं। तो कॉस ऑफ माइनस थीटा तो कॉस थीटा हो जाता है, फिर two pi minus two phi two phi ही हो जाता है। यह ट्रिगोनोमेट्रिक आइडेंटिटी से आप थोड़ा देखने से समझ में आ जाएगा। इसको इस, इस साइड में भी देखिए, इसको ब्रैकेट हटाने से क्या होगा, phi minus phi two phi तो माइनस फाइव, फिर प्लस टू फाइव, मतलब क्या आया टू फाइव माइनस फाइव, तो cos of two pi minus phi क्या होगा, Phi. Cos of two pi minus theta कुछ भी होता है वो कॉस थीटा ही होता है, मतलब आर कॉस फाई। तो two A cos square phi equal to one plus cos two pi equal to क्या होता है, टू कॉस स्क्वायर फाई। तो two A cos square phi equal to R cos phi, एक कॉस फाई और एक कॉस फाई कट गया तो R equal to two A cos phi. ये जो इक्वेशन आया वही है मेरा Envelope, ठीक है। अभी देखिए ये Envelope कौन से टर्म में आया है, फाई और आर के टर्म में। लेकिन फाई और आर मेरा पोलर कोऑर्डिनेट्स में, जो पोलर कोऑर्डिनेट्स में मेरा दिया हुआ था उसमें आर और फाई था ही नहीं, मैं आर और फाई अपने से, आर और फाई अपने से लिया था, ठीक है। तो इसलिए मैं अभी क्या करूंगा, जो कोऑर्डिनेट मेरा दिया हुआ था उससे इसको चेंज कर लेंगे, वही होगा मेरा Envelope का इक्वेशन। आर के जगह में आर दे देंगे, फाई के जगह में थीटा दे देंगे, तो क्या हो जाएगा R equal to two A cos theta. ये है मेरा Envelope का इक्वेशन। इस टाइप का ही प्रॉब्लम्स आता है एक टाइप का, ठीक है। इस टाइप का बहुत सारा प्रॉब्लम आता है। एग्जाम्पल के लिए मैं दिया हूँ, आप इसको करके देख सकते हैं। ये तीन एग्जाम्पल मैं दिया हूँ, one by R equal to one plus E cos theta एक है, R cube equal to A cube cos three theta, R equal to cos, cos to the power N theta by N equal to A, ठीक है। ये तीन एग्जाम्पल मैं आपके लिए दिया हूँ। अभी चलते हैं दूसरे टाइप की तरफ, मतलब दूसरे टाइप का जो प्रॉब्लम्स होते हैं, ये, ये सारे प्रॉब्लम्स एक ही है। मतलब क्या कहा है, मैं क्वेश्चंस नहीं लिखा, क्वेश्चन जो पहले क्वेश्चंस था वैसे ही है। कहता है कि इस कर्व का जो परपेंडिकुलर लाइन है, रेडियस वेक्टर का जो परपेंडिकुलर लाइन होगा उसका जो Envelope होगा वही निकालने को कहा है, ठीक है। ये सब कर्व का। अभी दूसरे टाइप का जो प्रॉब्लम होता है वो क्या होता है, find the envelope of circle described on a radii vector of the curve R to the power N. ये कर्व दिया हुआ है, इसका जो रेडियस वेक्टर होगा उसमें से अगर मैं एक सर्कल ड्रॉ करूं, ये एक कर्व है, इसका कोई भी एक रेडियस वेक्टर ये है, ये रेडियस वेक्टर को मैं डायमीटर मान के, डायमीटर मान के अगर मैं एक सर्कल ड्रॉ करूं, इस सर्कल का डायम-, ये सर्कल का डायमीटर ये है, ठीक है, ये और ये इस कर्व का रेडियस वेक्टर भी है। रेडियस वेक्टर को डायमीटर मान के अगर मैं सर्कल ड्रॉ करूं तो सर्कल का जो, अ, Envelope आएगा वो निकालने को कहा है, ठीक है। वो निकालने के लिए लगभग सेम ही है तरीका। देखिए क्या करेंगे, कोई भी एक पॉइंट ले लेंगे उस सर्कल पे, जो हम कोऑर्डिनेट, उसका कोऑर्डिनेट क्या लेंगे, आर फाइव, सेम पहले जैसा, ठीक है। लेकिन अभी देखिए ये जो मैं को जो कोऑर्डिनेट लूंगा वो ऐसा नहीं है कि मैं इसमें से 90 डिग्री लेके ले, ले लूंगा, मतलब रेडियस वेक्टर के साथ 90 डिग्री। पहले तो ऐसा था रेडियस वेक्टर के साथ 90 डिग्री क्योंकि वो लोग बोल दिया था, लेकिन मैं अभी कोई भी एक आर फाइव ले लूंगा, लेकिन जो लूंगा वही मेरा 90 डिग्री होगा। कैसे देखिए, ये एक, अ, प्रॉपर्टी था, अ, सर्कल का। सर्कल का आप लोग इलेवेंथ स्टैंडर्ड में पढ़े होंगे। सर्कल का एक प्रॉपर्टी होता है कि कोई भी एंगल अगर मैं डायमीटर के साथ बनाऊं, कोई भी सर्कल में, किसी सर्कल में उसका डायमीटर के साथ अगर मैं कोई भी एंगल बनाऊं वो हमेशा 90 डिग्री होता है, ठीक है। तो मेरा ये 90 डिग्री आ गया, ठीक है। तो 90 डिग्री आने के बाद अभी देखिए ये जो ट्राइंगल है, ये, ये ट्राइंगल ओ क्यू पी, ये, ये वाला जो ट्राइंगल, ट्राइंगल में देखने से आर बाई आर, ये ये है आर, ये आर और ये है छोटा आर, तो R by R equal to cos phi minus theta होता है, ये वाला angle cos phi minus theta, R equal to R cos phi minus theta. फिर दोनों साइड में टू दी पावर एन कर दिया, ये टू दी पावर एन क्यों किया, क्योंकि r to the power n मेरा दिया हुआ है, इसलिए ताकि r to the power n आने से ये वैल्यू मैं बिठा सकूँ, इसलिए दोनों साइड में टू दी पावर एन कर दिया। तो ये r to the power n equal to r to the power n cos to the power n phi minus theta हो गया। फिर ये r to the power n के जगह में ये r to the power n का वैल्यू बिठा दिया, ठीक है, ये सब तो नॉर्मल चीज़ है। फिर देखिए taking log on both side, तरीका लगभग दोनों का सेम ही है, अब अच्छे से देखने से, एक बार देखने से समझ में आ जाएगा। दोनों साइड में लॉग ले लिया मैं, लॉग लेने से क्या हुआ, ये हो गया एन लॉग आर, ये हो गया n log a plus log of cos n theta, क्योंकि लॉग का फॉर्मूला होता है कोई भी इंटू होने से वो प्लस हो जाता है। देखिए a to the power n into cos n theta है ना, तो ए टू दी पावर एन का हो जाएगा एन लॉग ए, फिर प्लस हो जाएगा इंटू में, बीच में इंटू के लिए प्लस हो जाएगा लॉग कॉस एन थीटा, फिर इंटू इसमें एक इंटू है, इंटू के लिए हो जाएगा फिर प्लस प्लस, और ये एन पावर का आ जाएगा नीचे n log of cos phi minus theta, ठीक है, ये हो गया। फिर इसको हम डिफरेंशिएट करेंगे with respect to theta, with respect to theta differentiate करने से इसमें कोई थीटा नहीं है तो जीरो हो जाएगा, इसमें कोई थीटा नहीं है जीरो हो जाएगा, इसमें थीटा है तो लॉग का फॉर्मूला लगाएंगे, लॉग एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होता है वन बाई एक्स, तो कॉस एन थीटा नीचे आ जाएगा। फिर कॉस एन थीटा का डिफरेंशिएट करेंगे minus sine n theta, n theta का डिफरेंशिएट करेंगे एन, ठीक है, ऐसे करके इसका भी डिफरेंशिएट करेंगे तो ये आएगा। फिर देखिए क्या आया, zero equal to minus n tan n theta plus n tan phi minus theta, फिर इसको इस साइड में लाने से tan n theta equal to tan phi minus theta, फिर n theta equal to phi minus theta, तो क्या आया theta equal to phi by n, n plus one, ये आया। अब क्या करेंगे, थीटा के जगह में जो जो जहाँ जहाँ मेरा थीटा था मेन इक्वेशन में, जहाँ जहाँ मेरा थीटा था उसमें थीटा के जगह में ये बिठा देंगे, तो r to the power n equal to ये आ गया। ये आने के बाद ये मेरा इक्वेशन आया। अभी देखिए ये इक्वेशन किस किस फॉर्म में आया है, एक तो आर और फाई के टर्म में आया है, लेकिन आर और फाई मेरा इक्वेशन में था, था ही नहीं, तो पहले जैसा था वही मेरा जो कोऑर्डिनेट मेरा दिया हुआ था आर थीटा के फॉर्म में मुझे कोऑर्डिनेट दिया हुआ था, तो उसी फॉर्म में हम इसको ट्रांसफर कर लेंगे, वही होगा मेरा इक्वेशन ऑफ द envelope, ठीक है। तो देखिए r to the power n के जगह में छोटा r to the power n लिख दिया और फाई के जगह में थीटा लिख दिया, तो यही है मेरा equation of the envelope of the circle describe from the diameter of the diameter as the radius vector, ठीक है। रेडियस वेक्टर, कोई भी कर्व का रेडियस वेक्टर को डायमीटर मान के अगर मैं सर्कल ड्रॉ करूं तो उस सर्कल का जो Envelope का इक्वेशन होगा वो का, उसका जो Envelope का इक्वेशन है वो ये ऐसा इक्वेशन आएगा, ठीक है। चलिए आज के लिए इतना ही, थैंक।